हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू माई चैनल आज हम बनाएंगे मौनिंग ब्रिक्फास्ट रेसीपी उपमा और ये हेल्दी वेट लोस रेसीपी है इसे बनाना बहुती आसान है और ये कम समय में फटा फट बन जाती है और स्वाद में बहुती टेश्टी लगती है और दोस्तों, आज की बॉनस टिप जानने के लिए बने रहे हैं मेरे साथ वीडियो के एन तब तो चलिए, आज की मज़ेदार रेसीपी सुरू करते है अगर आप मेरी चैनल से जुड़े हुए है तो लाइक करें और नए है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें उक्मा बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस ओन करके पैन गरम करेंगे यहां हमें गैस का प्लेम मीडियम रखना है पैन गरम हो जाए फिर इसमें दो चम्मच ओईल डालेंगे ओईल गरम हो गया है अब हम इसमें एक चम्मच राई एड़ करेंगे राई स्प्लटर हो जाए फिर इसमें एक चम्मच जीरा एड़ करेंगे जीरा हलका ब्राउन हो जाए फिर इसमें दो हरी मिर्च एड़ करेंगे जिसे मैंने स्ट्रेट कट कर लिया है अब हम इसमें एक प्याज एड़ करेंगे इसे भी मैंने स्ट्रेट कर लिया है फिर सबको अच्छे से मिक्स करेंगे यहां आप हरी मिर्च अपने टेस्ट के अको कट कर लिया है यहां आप ओनियन और टमाटर को अपने हिसाफ से छोटा या बड़ा कट कर सकते हैं लेकिन यहां मैंने टमाटर और ओनियन को स्लाइस में कट किया है टमाटर हलके पक जाए फिर इसमें हम आदा कप रवा एड़ करेंगे यहां मैंने एक छोटी कटोरी रवा ए अब हम इसमें स्वाध अनुसार नम्मक एड़ करेंगे, फिर सबको अच्छे से मीक्स करेंगे, ये देखिए, रवा का कलर चेंज हो गया है, अब हम इसमें डेड़ ग्लास गरम पानी एड़ करेंगे, पानी मैंने पहले से ही गरम करने को रग दिया था, आप इसमें रेग्यूलर पानी भी यूज कर सकते हैं, लेकिन गरम पानी एड़ करने से उपमा फटाफट रेड़ी हो जाता है, इसे इस तरह से थोड़ी देर चलाते रहेंगे, ताकि हमारा उपमा अच्छे से तयार हो जाएं, उपमा हमारा रेड़ी हो गया है, अब हम इसे एक बाउल में सव करेंगे, ये देखिए फ्रेंस, हमारा गरम गरम मौनिंग ब्रेकफास्ट उपमा बनके तैयार है, फ्रेंस, ये रेसिपी फटाफट बन जाती है, जब भी आपको मौनिंग में भूख लगे, तो आप इसे फटाफट बनाके एंजोई कर सकते हैं, ये एक हेल्दी और वेटलोस रेसिपी है, तो फ्रेंस, आपने देखा कि ये उपमा कितना फटाफट रेडी हो गया, आप इसे चाय, कॉफी या ऐसे भी एंजोई कर सकते हैं, ये स्वाद में बहुती टेस्टी लगता है, और ये बच्चे और बड़े सबको बहुती पसंद उम्मिदे आपको मेरी ये मॉनिंग ब्रेकफास्ट रेसिपी उपमा पसंद आएगी, तो फ्रेंस, आप मेरी ये रेसिपी घर पर जरूर ट्राइ करें, और मेरी ये रेसिपी कैसी लगी, कॉमेंट करके जरूर बताईए, अब मैं आपको बताऊंगी आज की बॉनस टिप, उपमा बनाने के लिए आप टमाटर की जगह एक चमच निम्बू का रस एड़ करेंगे, तो इसे भी आपका उपमा टेश्टी बनेगा, अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेर करें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, मिलते हैं एक नई और यूनिक रेसि अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर करें